नमस्कार दोस्तों, यदि आप इंडियन आर्मी में जाना चाहते हो, अगर आप इन पांच डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तो आपके लिए Army Recruitment Rally आ गई है। जिस भी कैंडिडेट का ए आर ओ अलवर लगता है और उसके अंदर Bharatpur, Dholpur, Karauli, Sawai Madhopur, Dausa और अलवर के कैंडिडेट के लिए मौका है इंडियन आर्मी ज्वाइन करने का बतौर क्लर्क, नर्सिंग असिस्टेंट और Sepoy Pharma के लिए। indian army recruitment rally ने नोटिफिकेशन जारी किया है और online registration 14 मई 2021 से 27 जून 2021 के लिए ओपन कर दिए गए हैं। जिस भी कैंडिडेट की एज अगर 17 साल से हो, हो गई है या उससे ज़्यादा है, 23 से कम है, तो वो इसमें फॉर्म भर सकता है और इंडियन आर्मी में जा सकता है। दोस्तों बता दें, सोल्जर क्लर्क के लिए आपकी हाइट जो है वो one seven, one sixty two होनी चाहिए। एज लिमिट 17 साल से 23 साल तक होनी चाहिए। जिस भी कैंडिडेट ने यदि हाल ही में 10+2 पास किया है विद आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस किसी भी स्ट्रीम से, तो वो सोल्जर क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकता है, बशर्ते उसके 10+2 में 16% मार्क्स होने चाहिए। प्रत्येक सब्जेक्ट में 50 से कम नंबर नहीं होने चाहिए, तो वो क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकता है। बात करें सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के, तो उसकी एज 17 से 23 है और जिस कैंडिडेट की हाइट यदि 170 है या 170 से ऊपर है तो वो नर्सिंग असिस्टेंट का फॉर्म भर सकता है, जिसकी क्वालिफिकेशन 10+2 पास, साइंस और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी होनी चाहिए, जिसके अंदर 50% मार्क्स उसके होने ही चाहिए और एग्रीगेट मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट में चालीस से चालीस परसेंट से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए, तो वो नर्सिंग असिस्टेंट और वेटनरी के लिए अप्लाई कर सकता है। यदि candidate 10+2 pass physics, chemistry, botany या जूलॉजी से भी है तो भी वो नर्सिंग असिस्टेंट और वेटनरी का फॉर्म भर सकता है, बशर्ते उसकी परसेंटेज 50 होनी चाहिए और प्रत्येक सब्जेक्ट में 40 मार्क्स होने चाहिए। यदि 40 से कम मार्क्स हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। बात कर लेते हैं Sepoy Pharma की, तो इसकी एज 19 से 25 है। जिस कैंडिडेट की भी उम्र इसके बीच आती है, यदि उसकी हाइट 170 है और उसने 10+2 पास कर रखा है या डी फार्मा कर रखा है और उसके अंदर उसने 55% मार्क्स ला रखे हैं, तो वो Sepoy Pharma के तौर पर इंडियन आर्मी में ज्वाइनिंग कर सकता है। बात करें दोस्तों फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो इसके अंदर आपको पीपीटी फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना होता है, जिसमें 1600 मीटर रनिंग होती है, जो फर्स्ट स्टेज मानी जाती है पीपीटी का। उसके अंदर दो ग्रुप बांटे गए हैं। ग्रुप 1 जिसकी टाइमिंग 5 मिनट 30 सेकेंड है और उसको कन-, जिस भी कैंडिडेट ने फर्स्ट ग्रुप की अगर रेस क्वालिफाई की है तो उसको 60 मार्क्स दिए जाएंगे। यदि जिस भी कैंडिडेट ने ग्रुप सेकंड में रनिंग पास किया है तो उसको 48 मार्क्स दिए जाएंगे।
उसके बाद उस Candidate को कुछ ऑप्टिकल्स होते हैं, उनको क्वालिफाई करना होता है, उनके कोई मार्क्स नहीं होते। उसके बाद पुलअप्स का टेस्ट होता है, जिस Candidate ने यदि टेन पुलअप्स लगाए हैं तो उसको चालीस मार्क्स मिलेंगे। जिस Candidate ने नाइन पुलअप्स मारे हैं उसको तैंतीस मार्क्स, जिस Candidate ने आठ पुलअप्स मारे हैं उसको सत्ताईस, जिसने सात मारे हैं उसको इक्कीस और जिसने छः मारे हैं उसको सोलह। नाइन फिट इसमें डिच होती है जो कि क्वालिफाई करनी होती है। एक जिगजैग बैलेंस होता है जो कि क्वालिफाई करनी होती है। बात कर लें दोस्तों कि अगर आप भर्ती के लिए जा रहे हो जो कि 11 जुलाई 2021 से 2 अगस्त 2021 तक कंडक्ट होगी, उसके दौरान आपको कुछ इंडियन आर्मी द्वारा एडवाइस दी गई हैं, वो आपको कुछ सर्टिफिकेट लेके जाने होंगे जो कि कोविड से संबंधित हैं, जिसके अंदर आपको नो नो रिस्क सर्टिफिकेट लेके जाना होगा जो कि 48 आवर्स पहले की रिपोर्ट होगी। ये सर्टिफिकेट आप फॉर्म जब आप फिलअप करोगे उसके बाद आपको एडमिट कार्ड के साथ निकलेगा, या मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। ये आप अपने हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एमओ से बनवा सकते हैं, ये आपको कंपलसरी है। इसके अलावा आपको मास्क लेके जाना होगा, सैनिटाइज़र लेके जाना होगा जो कि कंपलसरी है। All candidate will carry proper mask and gloves, gloves भी ज़रूरी हैं। अगर आप मास्क और ग्लव्स नहीं लेके जाते तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, इसीलिए आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। एडमिट कार्ड आपका लेज़र प्रिंटर होना चाहिए। आपको फ़ोटोग्राफी, बात करें फ़ोटोग्राफी की, जो कि आपको क्या-क्या साथ में कैरी करना है, तो फ़ोटोग्राफी में आपको ट्वेंटी कॉपी फ़ोटो लेके जानी है अपनी पासपोर्ट, जिसका बैकग्राउंड जिसका बैकग्राउंड की क्वालिटी एकदम अच्छी और ब्लू बैकग्राउंड होना चाहिए। बात करें यदि कोई सिख रिले सिख Candidate है तो उसको ट्वेंटी कॉपीज़ विदाउट टर्बन और ट्वेंटी कॉपीज़ वियरिंग टर टर्बन में होनी चाहिए। बात करें एजुकेशन सर्टिफिकेट की, तो जितने भी आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट हैं जो आपने लगाए हैं वो आप उसकी ओरिजिनल कॉपी प्लस तीन तीन, मैं कहूँगा आप पाँच पाँच फ़ोटो कॉपी जेरोक्स कॉपी लेके जाएं। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी जो आपको ई मित्र से बनवाना होगा। कास्ट सर्टिफिकेट, मैं दोस्तों आपको बता दूं कि कास्ट सर्टिफिकेट कोई स्पेशल ओबीसी, एसटी, एससी के लिए नहीं, बल्कि सभी के लिए, जनरल भी इसमें इंक्लूड है। यदि कोई Candidate जनरल का है तो भी वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाए। रिलीजियन सर्टिफिकेट और school character certificate, school character certificate की आपको आवश्यकता नहीं है, इसके लिए आप सरपंच द्वारा करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। रेजिडेंट सर्टिफिकेट उसी में मेंशन हो जाएगा और आपका रिलीजियन सर्टिफिकेट भी उसी के अंदर मेंशन कर दिया जाएगा। नो क्लेम सर्टिफिकेट, और अनमैरिड सर्टिफिकेट, अनमैरिड सर्टिफिकेट भी सरपंच द्वारा बनाया जाता है, वो लेटर पैड पे आपको लिख दिया जाएगा कि आप अनमैरिड हो या मैरिड हो। यदि आपका कोई संबंधी फ़ौज में है या आप एक्स सर्विसमैन के बेटे हो या आप वार्ड विडो हो तो उसके लिए आपके पास जो सर्टिफिकेट होगा वो भी लेके जाइए। यदि आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो वो भी लेके जाइए, ए हो, बी हो या सी हो। एफिडेविट आपको लेके जाना है। Single bank account, PAN card एवं आधार कार्ड, तो बैंक अकाउंट ले जाने की आवश्यकता नहीं है। जब आप क्वालिफाई कर लोगे, आपका मेरिट में नंबर आ जाएगा, उसके बाद ये आपको आवश्यकता पड़ेगी। आधार कार्ड आप ज़रूर लेके जाइए। यदि किसी के बॉडी पे टैटू है तो या तो उसको रिमूव कर लीजिए। उसकी भी कुछ शर्तें और कंडीशन होती हैं कि आपको कहाँ पर टैटू है आपकी बॉडी पे, तो आपको उसी हिसाब से, ऐसा नहीं है कि जिसकी बॉडी पे टैटू है उसको फ़ौज में भर्ती नहीं किया जाएगा, किया जाएगा, लेकिन उसकी कुछ कंडीशन होती है कि उसकी बॉडी पे टैटू कहाँ पर है, कहाँ विजिबल है, दिखता कहाँ पर है, तो उसके लिए भी एक सर्टिफिकेट लगता है, वो आपको वहीं मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।